ओम। मैं आज आप लोगों को गाय के घी के बारे में कुछ बातें बता रहा हूँ, जो विशेष ध्यान रखने योग्य है। अगर गाय का घी शुद्ध है तो हमारे शरीर के लिए बहुत ही एक अच्छा औषधि है, बहुत अच्छा एक टॉनिक है, जीवन में बहुत ही उपयोगी चीज़ है, जो हम गाय के घी के द्वारा भी हम निरोगी रह सकते हैं। लेकिन अगर हम दूसरी दृष्टि से देखते अगर गाय का घी ठीक नहीं है, गाय का घी अगर नकली है तो हम उसी घी से हम हमारे जीवन को बर्बाद कर सकते हैं, हमारे शरीर को बिल्कुल बीमार कर सकते हैं। अगर बीमार नहीं भी हुए तो धीरे धीरे बीमार होने की स्थिति पे जाएँगे। क्यों? कि नकली गाय का घी खाने से हार्ट का प्रॉब्लम आएगा, कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, शरीर में नाना प्रकार के विकार उत्पन्न होंगे। इसके लिए सबसे पहले आप लोग चुनाव कीजिए कि हम जो गाय का घी खा रहे हैं वो कहीं नकली तो नहीं है। क्योंकि मैं अपने जीवन में मैंने काफ़ी गाय के घी ऊपर घी के ऊपर काम किया है, अभी भी मैं करता रहता हूँ और चिकित्सा में गाय के घी का मैं काफ़ी उपयोग किया हूँ, कई वर्षों से उपयोग किए आ रहा हूँ। उसमें मेरा अनुभव जो है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। गाय का दूध अगर 28 से 35 लीटर दूध होता है तब जाके एक लीटर घी निकलता है। आप कल्पना कीजिए कि 28 से 30 लीटर के दूध की कीमत क्या होगी। और हम जो खाते हैं ना गाय का घी, वो बनाने की पद्धति भी सही होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि गाय का दूध गर्म कर लिया और मलाई निकाल के जमा लिया और घी बना लिया, वो स्वास्थ्य के लिए अनुकूल नहीं है। घृत मतलब जिस पद्धति से घृत बनता है उसी पद्धति से बना हुआ होना चाहिए। गाय के दूध को गर्म करके दही जमाया, दही जमाने के बाद उसमें मथाई की और मथाई करने के बाद जो मक्खन निकलता है उसको गर्म करने के बाद जो प्राप्त होता है वो घी होता है। वो शरीर के लिए बलकारक है, पुष्टिवर्धक है और बहुत ही शरीर की कमियों को दूर करेगा और शरीर में अमृत के समान काम करेगा, जो हम आराम से लाइफ टाइम तक हम स्वस्थ रहने में मदद मिलेगी। लेकिन आज ऐसा नहीं हो रहा है। लोग समझने को तैयार नहीं है कि असली घी और नकली घी कैसा होना चाहिए। मैं आप लोगों को कुछ बातें बता रहा हूँ, आप उस पर गौर कीजिए कि अगर शुद्ध घी है, असली घी है, तो आप ट्राई करके देखिए, जिस व्यक्ति को रात को बहुत ज़्यादा खराटे आते हो वो व्यक्ति नाक में दो दो बूंद गाय का घी डाले, उसके खराटे में दो से तीसरे दिन परिणाम मिलने लग जाएगा और उसके खराटे रात को नींद में आना बंद हो जाएँगे। दूसरा प्रयोग ये कीजिए कि अगर किसी का पेट में ज़्यादा कब्ज रहती है, बहुत ज़्यादा एसिडिटी वगैरह पित्त वगैरह बनता हो, वो व्यक्ति गर्म पानी में घी डाल के पीना शुरू करे। गायों में देसी गायों में वो क्षमता है कि हमें स्वस्थ जीवन जीने के लिए इधर उधर की ज़्यादा दवाइयाँ नहीं लेना पड़ेगी। अगर शुद्ध घी भी मिल गया तो बहुत है। किसी व्यक्ति को अगर नींद कम आती है, ज़्यादातर तनाव में रहता है, अगर वह व्यक्ति दिन में दो बार रात्रि में सोते समय और सुबह में अगर गाय का घी नाक में डालेगा तो धीरे धीरे काफ़ी उसके दिमाग में शांति आएगी और काफ़ी वो रिलैक्स जीवन एहसास करेगा। और अगर नकली घी अगर है तो आप सोच सकते हैं। मुझे तो आश्चर्य होता है कि भारत में इतनी ज़्यादा मात्रा में पहले गाय थी, इतने दूध दही की नदियाँ बहती थी और आज ये स्थिति हो गई कि लोगों को असली और नकली घी का अंतर मालूम नहीं है। मेरे हिसाब से 500-600 रुपये में देसी गाय का घी तैयार नहीं हो सकता है। हाँ, ये बात अलग है कि कोई अगर छाछ का उपयोग करता है या छाछ को सेल करता है तो कदाच थोड़ा सस्ता घी हो सकता है। फिर भी मेरी नज़र में तो ये है कि गाय का घी शुद्ध 28 से 35 लीटर दूध में एक लीटर घी तैयार होता है, तो मार्केट में कौन अपना हितैषी है जो इतना सस्ता घी दे सकता है जो आज मिल रहा है। इसलिए मैं आप लोगों से अपेक्षा कर रहा हूँ कि अगर कम घी खाओ, अगर आप महीने भर में अगर एक किलो घी खाते हो तो आप 200 ग्राम घी खाइए, लेकिन अच्छा घी खाइए, शुद्ध घी खाइए। गाय के घी के बारे के बहुत सारे फ़ायदे हैं, अलग अलग तरह से चिकित्सा में भी उपयोग आता है, लेकिन आज मैं इतना ही कहूँगा कि असली और नकली घी का अंतर समझिए और उस हिसाब से चलिए, क्योंकि नकली घी खाने से अपेक्षा तो गुनगुना पानी ज़्यादा फ़ायदा करेगा। नकली घी नाड़ियों को ब्लॉक करेगा और कई विकार पैदा करेगा। इसलिए बस आज मैं इतना ही कहूँगा कि घी अगर खाते हैं तो आप असली घी खाइए, नकली नहीं ना खाएं। और आगे मैं गाय के घी से शरीर में किस तरह से कैसे कैसे चिकित्सा कर सकते हैं उस पर भी मैं बात करूँगा। ओम।